Hello everyone, welcome to our channel physical education with me. जो भी हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे चैनल की लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आज हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी, जिसके अंदर हम Sheldon के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग टू Sheldon जो इन्होंने टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी के टाइप्स दिए हैं, क्लासिफिकेशन की है फिजिकल व्यू के अकॉर्डिंग, तो उसके अंदर इन्होंने थ्री टाइप से बताए गए हैं, ENDOMORph, MESOMORph, ECTOMORPH. आज हम इनके बारे में डिस्कस करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Various psychologist have given different classification of personality. जाहिर सी बात है बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने अपने अकॉर्डिंग अलग अलग प्रकार से साइकोलॉजी की सॉरी पर्सनैलिटी की क्लासिफिकेशन की है। तो जो Sheldon है इन्होंने बेसिस ऑफ फिजिकल ट्रेट भी फिजिकल व्यू कैसा है पर्सन का, देखने में कैसा है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन की है। और इन्होंने थ्री टाइप्स दिए हैं पर्सनैलिटी के according to physical trait. First है ENDOMORPHY. ENDOMORPHY जिसके अंदर फैटी पर्सन, थोड़े मोटे पर्सन, वो इस कैटेगरी में आते हैं ENDOMORPH में। सेकंड कैटेगरी है MESOMORPH. MESOMORPH के अंदर आते हैं जो थोड़े मस्कुलर टाइप की बॉडी होती है, एथलीट टाइप के होते हैं, वो आते हैं MESOMORPH कैटेगरी में। Then last आता है थर्ड ECTOMORPH. ECTOMORPH category में आते हैं जो पतले होते हैं, थोड़े से थिन बॉडी के होते हैं, ठीक है, और लंबे होते हैं, वो आते हैं किसमें, ECTOMORPH में। तो अब ये तीन कैटेगरी होगी। अब ENDOMORph, MESOMORph, ECTOMORPH हो गए कंफ्यूज। अब इनको डिफाइन कैसे करें, तो सिंपल सा फंडा है, बिल्कुल आसान सा। ENDOMORph, ENDOMORph अंडे की तरह गोल गोल है, मतलब राउंड, राउंड है मतलब मोटे हैं, फैटी हैं, ठीक है, छोटी हाइट होगी, अगर मोटे हैं तो जाहिर सी बात है हाइट छोटी हो जाएगी और जो उनकी बॉडी है वो थोड़ी राउंड हो जाएगी, थोड़े मोटे। Then meso, अब मेजो को कैसे करें, एम से मेजो, एम से मस्कुलर, मस्कुलर हो गए, मस्कुलर है तो जाहिर सी बात है भाई बॉडी की हर मसल की शेप दिखाई दे रही है अच्छे से, ठीक है, एब्स हैं, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स अच्छे से दिखाई दे रहे हैं। तो ये इसके अंदर वो कैटेगरी के आएंगे पर्सन जिनकी बॉडी अच्छी है, मस्कुलर शेप है बॉडी, वो सारे MESOMORPH में। अब लास्ट आता है ECTOMORPH. ECTOMORPH अब इसको कैसे डिफाइन करें, ये तो सबसे आसान है। एक्टो, टी से थिन, and tall, भाई पतले भी हैं और लंबे भी हैं, होगी कंफ्यूजन दूर। Endomorph, mesomorph, ectomorph. Endo round, meso muscular, ecto thin है, टोल है। चलो करेक्टरिस्टिक्स हमें पता चल गई, इनके अकॉर्डिंग ही करेक्टरिस्टिक है, ठीक है। मतलब बता देंगे कि जैसे अब यहाँ पे बात करें अगर हम ENDOMORPH की, ठीक है, इसके अंदर बता देंगे कि जो शोल्डर्स होते हैं वो नैरो होते हैं, ठीक है, हिप्स इनका वाइड होता है, ठीक है, क्योंकि यही होता है ना फैट सबसे ज्यादा हमारे जो टमी वाला पोर्शन है यहाँ पे सबसे ज्यादा चढ़ता है, थाइज में चढ़ता है, ठीक है। उसके बाद मस्कुलर बता देंगे, कोई ब्रॉड शोल्डर, ठीक है, एंड मस्कुलर बॉडी, जो हमारी कमर होती है, वेस्ट होती है वो नैरो। ऐसे ही ECTOMORPHY में बता देंगे, ठीक है, जो लिम्स होते हैं वो थोड़े लंबे होते हैं क्योंकि पूरे के पूरे टोल होते हैं, ये पतले होते हैं, फैट बहुत कम होगा, ठीक है। उसके बाद इनके शोल्डर, इनके हिप्स, वो सब क्या होंगे, नैरो। तो यही सब चीजें हम इनको वन बाय वन डिफाइन करेंगे। अब इनका थोड़ा सा हमें क्या बनाना है, थोड़ा सा डायग्राम में भी दिखाना चाहिए, है ना। तो अब ये पर्सन तो बनेंगे, जरूरी नहीं है हर किसी की ड्राइंग अच्छी है, तो बिल्कुल सिंपल सा फंडा है। क्या करना है, सर्कल लगाना है। अगर हम करें ENDOMORPH की बारी बात तो मोटे पर्सन, ये हो गए ENDOMORPH, ठीक है। सिंपल है, ये जो डायग्राम है ये हर उस पर्सन के लिए जिनकी ड्राइंग मेरी तरह खराब है, ठीक है। ENDOMORPH, then उसके बाद MESOMORPH, थोड़े से मस्कुलर, ठीक है। मस्कुलर है भाई, इनके तो एब्स भी होंगे, तो यहाँ पे एब्स भी हैं, इनके एब्स भी हो गए। उसके बाद फिर आता है हमारा थिन और लंबे, ये थिन है और लंबे भी हैं, ठीक है, ये हो गया ECTOMORPH. और यहाँ पे वन थिंग इंपॉर्टेंट, अगर आप डायग्राम बना रहे हो तो वहां पे मेंशन करो ये क्या है, ENDOMORPH, यहाँ पे इनके नाम मेंशन करो, ये MESOMORPH और ये ECTOMORPH. तो यहाँ पे हो बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा इनके अंदर डिफरेंस क्या क्या है, ठीक है, कैसे आप लोग इनको डायग्रामेटिक बना सकते हो इनका डायग्राम। एंड अब स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। ये यहाँ पे एक डायग्राम है, पिक्चर है, देखो अब यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो। तो आप मुझे ये कमेंट बॉक्स में लिखना कि वन, टू और थ्री, मैंने यहाँ पे नंबर डाल दिया है। अब आप बताना फर्स्ट जो पर्सनैलिटी आपको दिख रही है पर्सन की वो किस कैटेगरी में आता है, ENDOMORPH, MESOMORPH, ECTOMORPH. सेकंड और थर्ड मैंने नंबरिंग दे दी है, इनके अकॉर्डिंग आप सबको बताना है। चलिए फर्स्ट बात करते हैं ENDOMORPH की। Endomorph is physically quite round, round की बात की थी ना, तो मतलब थोड़े मोटे हैं, गोल मटोल से हैं। Have short arm, छोटी हाइट की होंगी, अगर मोटे हैं जाहिर सी बात है छोटी हाइट होगी, छोटी हाइट होगी तो छोटी आर्म्स होंगी और छोटी ही लेग्स होंगी। And is typified as a burial of fun people, मतलब बहुत हंसमुख पर्सन होते हैं ये। अब इनकी करेक्टरिस्टिक की बात करें, दिखने में कैसे होते हैं, मोटे होते हैं ना, तो जो हिप्स होते हैं वो क्या होते हैं, वाइड, थोड़े ब्रॉड होते हैं। और नैरो शोल्डर, शोल्डर क्या होता है, नैरो, जिसकी वजह से ये किस कैसे होते हैं, पियर शेप, नाशपाती की शेप की तरह। जो नाशपाती क्या होती है, ऊपर से थोड़ी सी पतली और नीचे से थोड़ी सी मोटी, तो ये पियर शेप। आप ऐसे यहाँ पे पियर शेप भी दिखा सकते हो जब आप ये लाइन लिखते हो। Quite a lot of fat separate around the body, upper arms and thighs, ठीक है, बहुत सारा मतलब इनकी बॉडी में क्या होता है, फैट चढ़ होता है, जैसे अपर आर्म्स में, ठीक है, अराउंड जैसे हम यहाँ पे साइड जो हमारे होते हैं, ठीक है, टम्मी की साइड में और थाइज में। They have quite slim ankle and wrist, जो इनके एंकल और रिस्ट की बात करें तो ये क्या होती है, स्लिम होती है, पतली होती है। अब इनकी साइकोलॉजिकल थोड़े फैक्टर की बात करें, ठीक है, इनका नेचर कैसा होता है, सोशलेबल, सबसे अच्छे से बात करते हैं, फनी लविंग होते हैं, टेम्पर्ड मतलब एग्रेसिव नहीं होते, हर किसी के साथ कंफर्टली रहते हैं, प्यार करते हैं। Then tolerant capacity इनकी बहुत अच्छी होती है, रिलैक्स्ड माइंड के होते हैं और खाने को सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है तो खाने को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। ये बात हो गई हमारी किसकी, endomorph personality type according to Sheldon. अब बात करते हैं सेकंड, सेकंड टाइप क्या है, MESOMORPH. अब MESOMORPH कैसे होते हैं, ये दोनों जो MESOMORPH है ये लाई करता है दोनों के बीच में, किसके बीच में, ENDOMORPH के बीच में और थिन ECTOMORPH के बीच में, क्योंकि ये ना मोटा होता है और ना ही पतला। अब ये कैसे होते हैं, ये यहाँ पे करेक्टरिस्टिक्स है। जब भी आपको डिफाइन करना हो ना, जाहिर सी बात है थोड़े मतलब ऐसे अलग अलग चीजों को डिफाइन करें। अब फर्स्ट है large head, broad shoulder, narrow waist, कमर पतली, कंधे चौड़े, ठीक है, सर भी थोड़ा बड़ा, मस्कुलर बॉडी होती है, एक एक मसल इनकी शेड, जो मसल की शेड है वो दिखाई देती है, ये बहुत स्ट्रोंग होते हैं, इनकी फोर आर्म और थाइस, बहुत ही कम लिटिल बॉडी फैट, फैट होता है जो बहुत कम होता है। उसके बाद हम इसके थोड़े साइकोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं जो उनकी बात करते हैं। एडवेंचरस होते हैं, बोल्ड होते हैं, कोरेजियस मतलब साहसी होते हैं, ये किसी भी काम को करने से डरते नहीं है, रिस्क रिस्क लेने से नहीं डरते। उसके बाद कॉम्पिटिटिव नेचर के होते हैं, कंपटीशन के लिए मतलब वही बात है, रिस्क लेने से नहीं डरते, किसी से घबराते नहीं है, साहसी होते हैं, निडर होते हैं। कंपटीशन की बात आए तो वहां पे भी ये तैयार रहते हैं। Indifferent to what other things और वांट, दूसरों से हटके सोचते हैं, दूसरों से हटके करने का सोचते हैं। Then next, अब MESOMORPHY समझ आ गया, ENDOMORPHY समझ आ गया। अब बात हमारी लास्ट रह गई ECTOMORPHY की। और ECTOMORPHY क्या होते हैं, बिल्कुल opposite of the endomorph. Endomorph मोटे होते हैं तो ECTOMORPH पतले होंगे। ENDOMORPH के शोल्डर कैसे होते हैं, नैरो होते हैं, बट हिप्स क्या होते हैं, वाइड होते हैं। लेकिन ECTOMORPH में क्या होगा, नैरो शोल्डर और हिप्स भी। ये बिल्कुल बेचारे पतले से ताड़ के पेड़ की तरह होते हैं, ठीक है।
तो ये इस पर्सनैलिटी के होते हैं, बिल्कुल पतले। Then a thin and narrow face, वही बात। अब देखो डिफाइन कर दिया, अलग अलग चीज को बता दिया, पतला होगा, नैरो होगा फेस, ठीक है, हाइट भी sorry with a high forehead, forehead, a thin और नैरो चेस्ट एंड एब्डोमेन, वही बात आगे भी, पतली होंगे और जो चेस्ट है वो भी नैरो होगी और एब्डोमेन भी नैरो होगा। टांगे और आर्म्स, लेग्स एंड आर्म्स वो भी क्या है, पतली पतली है। वेरी लिटिल बॉडी फैट, जो बॉडी फैट है वो बहुत कम है। Even though they may eat as much as endomorph, अरे वाह, अगर ये ENDOMORPH जितना भी खाते हैं ना, जितना ENDOMORPH खाते हैं, बताया था ना कि वो उनको खाना बहुत पसंद है, ये अगर इस पर्सनैलिटी के पर्सन चाहे जितना मर्जी खा लें, चाहे उनसे ज्यादा खा ले, बट इनका वेट नहीं बढ़ेगा, ये मोटे होंगे ही नहीं, क्योंकि इनकी टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी ही ऐसी है। अब साइकोलॉजिकल थोड़े फैक्टर डिस्कस कर लेते हैं इनके। फर्स्ट, सेल्फ कॉन्शियस होते हैं, सोशल एग्जियस, ठीक है, मतलब समाज से थोड़ा घुलते मिलते नहीं है, ये थोड़ा दूर रहते हैं, अकेले रहना पसंद करते हैं। इनके जो फ्रेंड सर्कल होता है वो भी नैरो होता है। Emotional resistant restraint, emotional restraint मतलब जो इनके इमोशंस होते हैं ये एकदम से जाहिर नहीं करते, गुस्से को, प्यार को, ये मतलब बोलते हैं ना वो बैलेंस, बैलेंस वो। Private, art, artistic, thoughtful, introvert, जहाँ पे इंट्रोवर्ट यूज हो गया मतलब ये ज्यादा अपने आप के साथ बातें करना, अपने आप में रहना, ठीक है। अगर इनको कोई डिसीजन लेना है तो क्या करेंगे, पहले उस पर सोच विचार करेंगे, then decision लेंगे। तो ये जो ECTOMORPH है इस टाइप के पर्सन होते हैं। होप आपके अगर कोई भी डाउट होंगे इस टॉपिक से रिलेटेड वो सभी क्लियर हो गए होंगे। ENDOMORPH, MESOMORPH, ECTOMORPH का डिफरेंस आपको सबको पता चल गया होगा। अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जितना हो सके अपने कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिए, क्योंकि आपका फीडबैक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए। आप हमारे साथ डायरेक्ट Instagram से भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, फेसबुक से भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और TELEGRAM से भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much. Learn together and start from now.